एक्सिस बैंक में 86 परसेंट प्रॉफिट जंप होने के बावजूद भी शेयर में 6 परसेंट का फॉल आया। इस फॉल के पीछे में तीन रीजंस बताए जा रहे हैं। नंबर वन रीज़न, उनका नेट इंटरेस्ट इनकम कुछ खास नहीं बढ़ा है अगर हम लोग quarter on quarter sequential basis पर देखते हैं तो। नंबर टू, उनकी जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन है, यानी कि जो इंटरेस्ट ये देते हैं और जो इंटरेस्ट ये लोग वसूलते हैं उसके बीच का मार्जिन कॉन्ट्रैक्ट हुआ है बढ़ने की जगह। और नंबर थ्री, इन्होंने अपनी एसेट क्वालिटी को इम्प्रूव करके दिखाया है, जो कि प्रॉफिट का मेन रीज़न बताया जा रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे ग्रोथ नहीं दिख रही है और इसकी वजह से आज इस शेयर को पीटा गया। लेकिन कई सारे ब्रोकरेज हाउसेस का कहना है कि इसका टारगेट फोर डिजिट्स में आ सकता है। 750 का इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है। आप इस बैंक के शेयर के लिए किस तरह से विचार रखते हैं, बुलिश या फिर बियरिश, नीचे कमेंट करके बताइए। एंड money mug को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you so much.